बोल जयकारा BOl Mere Shri Guru महाराज की जय। श्री श्री एक सौ आठ श्री परमहंस दाता दयाल तृतीय पातशाह जी श्री गुरु महाराज जी का जीवन। कोटि कोटि वंदना दंडवत बारंबार, तृतीय रूप में प्रकट हुए श्री परमहंस अवतार। प्रेम भंडारी सतगुरु प्रेम स्वरूप सुहाए, अनुपम सुख से भर दिया प्रेम हमी बरसाए। सेवा भक्ति नाम का खोल दिया भंडार, भ्रमर बने प्रेमी हृदय पाकर करुणागार। पुष्प वृष्टि कर देवगण दिव्य हुई झंकार, चौंक उठी यशोगान की गूंजी जय जयकार। अंधकार से मुझे प्रकाश की ओर ले चलो। भारत के इस पावन उच्च सिद्धांत अनुसार प्रकृति सुव्यवस्था करती है। श्री परमहंस अद्वैत मत के संप्रदाय को संजीव रखने तथा आध्यात्मिक अमर ज्योति को युग युगांतरों तक स्थिर रखने के लिए समय ने करुणा पुकार की तथा प्रकृति इस पर पुकार की प्रबंधक बनी। युग, देश, काल एवं परिस्थितियां के अनुसार सर्वगुण संपन्न निष्काम कर्मवीर योगी प्रेम के आधार संत स्वरूप में श्री सतगुरुदेव महाराज जी श्री तीसरी पातशाह जी के दिव्य स्वरूप में अवतरित होने का प्रकृति ने संदेश दिया। जब जब भी विलक्षण विभूतियों का आगमन होता है, उन्होंने देश काल परिस्थिति के अनुसार समय पर अपना रूप प्रकट किया तथा अद्भुत कार्य कर दिखाए। मेघ के समान परोपकार कर जन जन को मुदित दिया। श्री श्री एक सौ आठ स्वामी वैराग्यानंद जी महाराज तीसरी पातशाह जी भी उन्हीं विभूतियों में से एक थे। परमार्थ पथ के उन नायक हृदय सम्राट महाराज धीराज प्रेम के भंडारी भास्कर श्री तृतीय पातशाह श्री गुरु महाराज जी के स्वरूप में अवतरित हुए। आपने आर्त विकल दुखी जीवों पर ऐसी प्रेम वृष्टि की जिससे सर्वसाधारण जन भी कृतार्थ हो गए। आपकी प्रेम भक्ति अनूठे रूप में सबके सन्मुख आई। जिसने भी इस प्रेम सरोवर में डुबकी लगाई वह कृत्य कृत्य हो गया। आपकी सुमंजल सरस मनोहारी पवन लीलाओं का गुणवाद करने में जीभा में इतनी ताकत नहीं। शेष शारदा ग्रंथ श्रुतियां भी नेति नेति शब्द उच्चारण कर मौन हो जाती है। श्री परमहंस अवतार जी की उन्हीं पावन दिव्यतम जीवन की लीलाओं को सूर्य की एक किरण, समुद्र की एक तरंग, सुरभित उद्गान की एक पुष्प मंजरी के रूप में यहाँ प्रस्तुत किया गया है, जिसका रसपान कर सब प्रेमीजन आनंद विभोर होकर जीवन सफल बनाए। प्रकृति ने अब प्रत्येक दिशा में रंग छिटकाया। लहलहाते खेतों ने पक्की फसलों के रूप में समस्त वसुंधरा को सर्वनीम स्वर्णिम कर दिया। अमराइयों पर कोकिला ने मीठे स्वर में से राग अलापे। आज सूर्यदेव भी पूर्व दिशा के रथ पर छुप छुप कर अपनी अरुणिम आभा निरखा रहे हैं, क्योंकि वह दिव्य ज्योति इस धराधाम पर आ रही है। उषा वेला ने मुक्ता कन हरी हरी घास पर बिखेर कर मखमली गलीचे से उद्यानों को ढक दिया। सब और हर्ष ही हर्ष, उल्लास ही उल्लास छाया और दसों दिशाओं से सुगंधित समीर सौरभ बरसा रहा है। इंद्रदेव अपनी छटा दिखाने के लिए प्रसन्नता में झूम उठे। स्वर्ग के देवता भी इस पृथ्वी पर अवतरित होने वाली विभूतियों को निरखने के लिए ललायत होने लगे। दसों दिशाएं आलोक से आलोकित हो गई। क्या कोई युग पलटेगा? क्या प्रेमियों की बहारें हैं? क्या भक्तों एवं मालिक के प्यारों के हृदय की आर्त पुकार की सुनाई होने वाली है? ये कैसा अनूठा रंग, कैसा हृदय में उल्लास का सागर छलक रहा है। असम तथा रेतीले टीले युक्त अरबों स्थान को निज बाल सुलभ क्रीड़ाओं के सरसाने तथा भूमि को भाग्यशाली विशेष महत्व देने के लिए प्रेम के भंडार, भक्ति परमार्थ के सूर्य, मानव जगत के भाग्य निर्माता, जन समाज को सरस तथा प्रफुल्लित बनाने के लिए संत स्वरूप में प्रकट हुए श्री श्री 108 स्वामी वैराग्यानंद जी महाराज। आप उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के लक्की मरवत जिला बन्नू के एक उच्च विख्यात कथुरिया कुल में 13 अप्रैल अठारह सौ अठानवे ईस्वी तंद अनुसार विशाख संक्रांति संवत 1955 विक्रमी बुधवार के शुभ दिन एवं शुभ मुहूर्त में अवतरित हुए। पूज्य श्री बेला राम जी को आपके पिताजी कहलाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। माता जी ने आपको प्राप्त कर एक अलौकिक आनंद का अनुभव किया। ये अलौकिक ज्योति सारे विश्व में दिव्य आलोक भरने आई थी। न केवल किसी एक विशेष परिवार के लिए ये ज्योति प्रकट हुई।
जन्म के समय ही अधरों पर पुष्पों सी मुस्कान हो गई। चरण कमलों पर अवतारी महापुरुष जैसे चक्र चिन्ह थे। जन्म के समय जो अन्य आत्मीय स्त्रियां पास में खड़ी थी, उन्होंने देखा कि आपके मस्तक के ऊपर की ओर एक कान से दूसरे कान तक गोलाकार प्रकाश की रेखा है। उस कमरे में से आती हुई इत्र की सुगंधी प्रतीत हो रही थी। वह एक दूसरे से धीरे धीरे कहने लगी, बालक तो कोई चमत्कारी महापुरुषों के लक्षणों से युक्त लगता है, परंतु इस समय इत्र फूल आदि की सुगंधी कहाँ से आ रही है? इतना कहकर वह सारे कमरे में सुगंधी की वस्तु ढूँढने लग गई ताकि उन्हें वहां से हटाकर बाहर रख दिया जाए, परंतु वह कहीं से भी प्राप्त ना हो पाई। इसी समय में माता जी ने तनिक अपना सिर उठाकर देखा तो उस शिशु के मस्तक पर मणि जैसा प्रकाश दिखाई दिया। उन्होंने शिशु को वस्त्र से ढांप दिया। कुछ ही क्षणों में वह प्रकाश तथा सुगंधि अगोचर हो गई। अब पूज्य माता जी मन में विचारने लगे कि बड़े बूढ़ों से प्राय ये सुना जाता है कि या तो मणियुक्त शिशु की आयु बहुत कम होती है या उसकी माता की। वह दिल ही दिल में आपकी दीर्घ आयु के लिए बलाएं लेने लगी। आप जी की पूज्य माता जी सत्गुण प्रधान साधु प्रकृति की थी। काश कि पूज्य माता जी को आपकी पावन अद्भुत लीलाओं को निरखने के लिए समय मिलता, परंतु ऐसा ना हुआ। वह इस विलक्षण गुणों से युक्त विभूति को जन्म देकर कुछ समय बाद इस संसार से चल बसी। नामकरण के दिन आपका शुभ नाम श्री द्वारा राम जी रखा गया। पंडित जी ने उसे दिन आपके मस्तक पर एक अति दिव्य ज्योति देखी। पुनः उन्होंने जब श्री चरण कमलों तथा कर कमलों को निहारा तो एक अलौकिक महापुरुषों के चिन्हों एवं चक्रों से युक्त पाया। उन्होंने मन ही मन प्रसन्न होकर वंदना की। केवल इतने ही शब्द मुख से उच्चारित कर मौन हो गए कि ये तो कोई विलक्षण बालक ही दिखाई देता है। मुखमंडल निहार निहार कर अपने को किरदार करने लगे। बस मन में एक वेदना भरी हुई उठी कि ओठों के बीच ही गुनगुना रहे थे। वह पंडित जी वह हुक थी, काश मैं भी इतने समय तक जीवित रहूं कि जिससे इस शिशु के बढ़ते हुए यश एवं पावन लीलाओं को निरख सकूं। आपकी अवस्था भी बालकापन की थी कि आप माता के सुलभ से वंचित हो गए। आपने पाल आपके पालन पोषण का सौभाग्य आपकी फूफी जी को मिला। वह बड़े लाड प्यार से आपको पुचकारती तथा माता का प्यार देती, परंतु जिनमें अपने आप में ही एक दिव्य आनंद एवं त्रिलोकी को प्रेम प्रदान करने की शक्ति निहित थी, वह इस दिव्य स्वयं निर्मित प्यार को क्या जाने। आपकी आयु जब लगभग चार पांच वर्ष की हुई तभी आपके लक्की के भाग्य जगाने के लिए बाल सुलभ क्रीड़ाएं आरंभ कर दी। जानबूझकर रूठ जाना, किसी टीले के समीप बैठकर निज आत्म स्वरूप का आनंद लेना, आंख मिचौली के दृश्य में मधुर भाषा में फूफी जी के दिल को बहलाना, कभी तन पर धूली रमाकर मुस्कुराना। आपकी ये लीलाएं अब बहुत आनंदमय थी। फूफी जी आपको कहती, बेटा इतने उच्च तथा धन्य धान्य संपन्न कुल में जन्म लेकर धूली में लौटना अच्छा नहीं। आप बड़े गर्व से उत्तर देते कि फकीरों में तो जीवन का रस भरा हुआ है। आपके इन वचनों को सुनकर फूफी जी बहुत उदास होती और सोचने लगती कि क्या इस बच्चे का भविष्य ऐसा ही होगा। पंडित जी ने तो अनुपम गुण संपन्न कहा था, परंतु ये तो फकीर बनना चाहता है। एक दिन आप रेतीले टीले के समीप खेल रहे थे। फूफी जी आपको ढूंढते हुए वहां पर आ पहुंची। क्या देखती है कि आप एक ऊंचे टीले पर चढ़कर सब बच्चों को एकत्रित कर स्वयं सम्राट बनकर मंत्री, उपमंत्री तथा अन्य पदों पर बच्चों को नियुक्त कर कर एक एक को अपना अपना कार्य करने की आज्ञा प्रदान कर रहे थे। चुपके से पहले सब ये लीलाएं फूफी जी छुप कर देखती रही। पुनः सामने आकर कहने लगी, चलो घर, इन सब बच्चों को क्यों ले आए? कभी फकीरी का आनंद लेते हो तो कभी सम्राट बन बैठते हो। हाँ, यही सम्राट बनना ही आपके साथ शोभा देता है। आपने सहज स्वभाव फरमाया कि ना केवल सम्राट बनना अच्छा है, ना बिल्कुल फकीर। हमें तो शहंशाही फकीर से काम है। कितने रहस्य भरे मधुर वचन थे। शहंशाही फकीरी, जिसे भविष्य में केवल कथन मात्र ही न रखकर कार्य रूप में परिणति किया और साथ में ही श्रीमद् भागवत गीता में श्री कृष्ण चंद्र जी महाराज के उपदेश अनुसार राजयोग का उद्घाटन कर दिया। नन्ही कोपलों में जो रस होता है वही फूलों और फलों में अमृत का काम करता है। बाल्यकाल की झांकियां ही किसी असाधारण भविष्य की ओर संकेत दे रही थी। कभी कभी आप रात्रि के समय घर से भागकर टीलों की ओर जाने का प्रयत्न करते। फूफी जी एवं पिताजी आपको बालपूर्वक पकड़ बलपूर्वक पकड़ कर कहते कि इस समय कौन सा खेल शेष बचा है जो पूरा नहीं हुआ। आप कुछ समय तक मौन रहते, फिर उत्तर देते कि अमुक टीले के समीप मैं सुबह कुछ भूल आया हूँ, उसे लेने के लिए जाना है। इस प्रकार कई बार आपको रात्रि के समय बाहर जाने से रोक लिया गया। आपकी आयु लगभग छह सात वर्ष की हुई होगी जब आप बार बार घर से भागने का प्रयत्न करते और आपको हर बार रोका जाता।
एक दिन पिताजी के दिल में ख्याल आया कि कौन सी ऐसी वस्तु है जिसके पीछे ये बालक इतना दीवाना रहता है। अब जब भी रात्रि में घर से भागेगा तो रोकना उचित नहीं, पीछे जाकर देख लेंगे कि किस वस्तु को ढूँढने जाता है। आपने फूफी जी को भी समझा दिया कि अब जब भी ये रात में बाहर जाने लगे तो इसे मत रोकना। एक दिन मेघा छत्र अमावस्या की अंधकारी रात थी, जब आसमान पर सितारों का नामो निशान भी न था, हाथ को हाथ नहीं दिखाई देता था। नवबंडल पर इंद्रदेव अपने दल बल सहित अपना पराक्रम दिखा रहे थे। ऐसी भयानक रात्रि में जब कोई घर की छत पर भी चढ़ने से भय खाता है, तब आप सबको सोया हुआ जानकर घर से निकल पड़े। आपके पिताजी भी चुपके से आपके पीछे हो लिए। मार्ग में उन्होंने क्या देखा कि ऐसे घने अंधकार में एक प्रकाश की रेखा आपके आगे आगे चल रही है। आप इस प्रकाश की रेखा की पगडंडी पर कदम बढ़ाते हुए आगे बढ़ रहे हैं। इतने में कुछ दूरी पर लुटेरे पठानों की आहट सुनाई दी। आपके पिताजी कुछ भयभीत हो गए। आप आगे की ओर बढ़ते ही जा रहे थे। इतने में वह प्रकाश की रेखा आपको चारों ओर किरणें फैलाने लगी। आपके पिताजी आपको पकड़ने की चेष्टा करते, परंतु परंतु प्रकाश में चलते हुए आप उनके हाथ ना आते। इसी समय में पठान भी निकट आ पहुँचे। अब तो पिताजी की व्याकुलता का ठिकाना ना रहा। इधर प्रकाश की किरणों का विस्तार आरंभ हो गया। आपके चारों ओर पांच फुट की दूरी तक किरणों ने घेरा डाल दिया। लुटेरे पठान आपके समीप पहुंचने का प्रयत्न करते, परंतु उस घेरे के अंदर ना आ पाते। उन्होंने दूर से इस रोशनी को देखकर ये समझा था कि यहाँ कोई मणि चमक रही है। समीप आकर कुछ और ही कौतुक देखा। उनके कदम लड़खड़ा उठे और घने अंधकार में कहीं पीछे ही रह गए। आपके पिताजी उस दिव्य ज्योति के प्रकाश में खींचे खींचे एक रेतीले टिल्ले पर पहुंचे। आप वहां जाकर नयन मूंद कर बैठ गए। आपके मस्तक पर एक दिव्य ज्योति की आभा जगमगा रही थी। आपके पिताजी का हृदय भय से घबरा रहा था। उन्होंने विवशता पूर्वक आपको उठाया और कहा, बेटा, जब चांद निकले तो चांदनी रात में अपनी वस्तु ढूंढने आया करो। अंधकार में किसी वस्तु को ढूंढना कठिन हो जाता है। आपने मुस्कुराकर उत्तर दिया कि चांद तो निकल निकला हुआ है, क्या आप अंधकार में यहाँ तक पहुंचे हैं? देखो चांदनी है या नहीं। स्वयं पिताजी का हाथ पकड़कर उसी प्रकाश को साथ लिए घर लौट आए। पिताजी ने तो समझा कि अब पूर्ण रात्रि व्यतीत हो चुकी है। उनके मन में कुछ उल्लास, कुछ घबराहट, कुछ उत्तेजना थी, जिससे उनके दिल की धड़कन तेज हो रही थी। ज्यों ही घर पहुंचे तो शीघ्रता से आपको गोद में उठाकर किवाड़ बंद कर दिया और कैसी अद्भुत लीला है कि अभी रात्रि का एक घंटा व्यतीत हुआ था। घर में सभी अन्य प्राणी सुख से गहरी निंद्रा में सो रहे थे। पिताजी ने मन ही मन सोचा कि अब मैं इसे कुछ भी ना कहूँगा। दिव्य आत्माएं तो दिव्य कार्य करने के लिए संसार में आती है, ये भी कोई दिव्य विभूति है, ऐसा सोचकर सो गए। प्रातः होते ही आपकी माया ने उनको हृदय पर ऐसा पर्दा डाला कि वह रात्रि को सब घटना भूल गए। फिर से पिता के स्नेह में आपको प्यार देने लगे। बोलो जयकारा BOl Mere Shri Guru महाराज की जय। बोलो जयकारा BOl Mere Shri Guru महाराज की जय। श्री श्री एक सौ आठ श्री तृतीय पातशाह जी श्री गुरु महाराज जी का जीवन। आप कभी कभी रात्रि काल में पड़ोसियों के बच्चों को भी खेल के बहाने घर से भागने के लिए उत्साहित करते। जब पड़ोसी स्त्रियां अधिक तंग हो जाती तो उलाना देने आपके घर आ पहुंचती। आपकी फूफी जी आपसे कुछ कहना ही चाहती कि आप तनिक मुस्कुरा देते। ना जाने फूफी जी पर कैसा जादू सा प्रभाव हो जाता कि वह चुपके से सब उलानों का उत्तर मुस्कुराहट में दे देती। कभी अधिक उलाने मिलने पर जब वह अन्य पड़ोसी स्त्रियों के सामने आपको डांटती तो आप सरल स्वभाव से उत्तर देते कि मैं कब किसी को कहता हूँ कि मेरे साथ चलो, मैं अपनी प्रिय वस्तु, निजी वस्तु की खोज में जाता हूँ। उल्टा वह ही मेरी इस वस्तु की टोह लेने के लिए कि मैं क्या ढूंढने जाता हूँ, इस गंभीर रहस्य का अर्थ ना समझकर सभी स्त्रियां मौन हो जाती। निजी वस्तु का ढूंढना अर्थात अपने परमपिता परमात्मा से मिलाप करना। जन साधारण जिस बाल्यकाल को क्रीड़ा में, यौवन को विषयों में तथा बुढ़ापे को इच्छाओं के तरंगों में खो देते हैं, ये दिव्य विभूति बाल्यकाल में ही निजी वस्तु की खोज में संलग्न है। आज प्रेम लीलाओं में उल्लासित द्वापर युग ने मानो फिर से पदार्पण किया था। आपकी मनोहरी आकर्षण शक्ति से सभी बालक स्वयं ही खींचे चले आते। आप गली मोहल्ले में भी सबको प्यारे लगते। आप उन सब बच्चों में एक अनूठी आभा लिए हुए दिखाई देते थे। आपने द्वापर युग की लीला को नया रंग देकर कलयुग को किरदारत किया। क्या बाल्यकाल की ये लीलाएं मधुमेह भविष्य की सूचना नहीं दे रही थी? जीवन के संपूर्ण रहस्यों का आभास बाल्यकाल की झलकियों में ही दिखाई देता है।
आपके पिताजी धार्मिक वृत्ति तथा सरल स्वभाव के भद्र पुरुष थे। वह आरंभ से ही श्री कृष्ण जी के उपासक थे। साथ साथ गुरबानी के पाठ में भी उनकी अपार श्रद्धा थी। आसा दीवार एक पोथी वह सदा अपने पास रखते थे। जहाँ कहीं भी जाते ये पोथी उनकी जेब में रखी रहती थी, जिसका वह नियम पूर्वक नित्य प्रति पाठ करते थे। वह सदा आपको रात्रि के समय धार्मिक कथाएं भी सुनाया करते थे। उनके सरल जीवन का प्रभाव भी आप पर पड़ा। आप भी धार्मिक पुस्तकों के धार्मिक विचारों को ध्यानपूर्वक सुना करते। आपके पिताजी ने आपको लगभग पाँच छह वर्ष की आयु में लक्की मरवत की पाठशाला में शिक्षा के लिए भेजा। आपकी प्रकृति आयु से ही संसार एवं संसारिक जंजाल से तटस्थ रहने की थी। फिर भी आत्मिक उन्नति के साथ साथ शारीरिक एवं लौकिक उन्नति को आप महत्व प्रदान करते थे। इसलिए आपने अधिक आनाकानी न करते हुए इस शिक्षा को सन 1911 ईस्वी तक उर्दू तथा फारसी भाषा में ग्रहण किया। इसके साथ हिंदी या पंजाबी की भाषा का पंडित धनी राम जी से ज्ञान प्राप्त किया। आपकी आध्यात्मिक रुचि संत महापुरुषों के सत्संग तथा सेवा की ओर थी। ये सत्वगुण प्रधान स्वभाव तथा ऐसी धार्मिक प्रवृत्तियां बचपन से ही आपके अवतारी महापुरुष होने की प्रमाण थी। इतनी छोटी आयु में श्रद्धा तथा भक्ति की भावनाओं को देखकर आपके पड़ोस में रहने वाले विद्वान पंडित धनी राम जी ने आपको सनातन ग्रंथों का अध्याय करवाया, नित्य कर्म पाठ और गायत्री सुमिरन की ओर प्रेरित किया। आप उनकी बात मानकर पहले से भी अधिक श्रद्धा से ये सब करने लगे। आपकी इस नित्य कर्म और पाठ आदि से मानसिक संतुष्टि ना होती थी। आप प्राय सोचा करते थे कि सच्चा उपदेश तथा भजन तो कुछ और ही है, जिससे मन को शांति तथा आत्मिक सुख प्राप्त हो, होता है। फिर भी आपकी तुलसीकृत रामायण पढ़ने में बहुत रुचि थी। जहाँ भी श्री रामायण के पाठ के विषय में सुनते, नींद, आराम, भोजन की सुधि भुलाकर वहां पहुंच जाते। वहां पहुंचकर बड़े ध्यान से श्रद्धापूर्वक प्रेम सहित श्री रामायण के पाठ का रसपान करते। आपकी ऐसी उच्च भावनाओं को देखकर विद्वान पंडित जी ने हृदय में आपके लिए असीम आदर का भाव जग गया और पंडित जी भी बहुधा ये कहते सुना गया कि आप किसी उच्च उद्देश्य को लेकर प्रकट हुए हैं। आप कोई साधारण व्यक्ति नहीं, अपितु तो कोई चमत्कारी विभूति हैं। आपने उन आदर्शों को स्थापित किया जिन पर चलकर सर्वसाधारण भी अपना कल्याण कर सके। एक अलौकिक शक्ति संपन्न होते हुए भी आपने उन आदर्शों को अपनाया जो जनसाधारण के लिए मार्ग बन सके।